इस मोबाइल पर एक सौ से ज़्यादा मैसेज हमको आ चुका है जो आपके गांव में बेटी बेचा जाता है।
एक मिनट बच्चा बेचे वाला जे छी हम ही नीरज सिंह गायघाट के Muzaffarpur बिहार।
पूरे समाज को गंदा करके रखे हुए है। इस पूरे इलाका को ग, इलाका में गंद फैला दिया एकदम ये आदमी। मीडिया वाला को यहाँ आना अब अलाउ नहीं है।
अलाउ नहीं है।
मीडिया वाला आके ही इसको बीमारी उत्पन्न किया है और इस बीमारी के कारण पूरे गांव का बदनामी हो रहा है।
और बिहार में क्या सब वायरल हो रहा है ये भी आप समझ सकते हैं। ये देखिए उनके गांव समाज के लोग हैं, ये लोग कहीं ना कहीं उनसे तंग आकर उनके खिलाफ जो है इन लोगों ने आवेदन दिया है।
आप इस गांव में जाके पूरे गांव में किसी से पूछ लीजिए कि इस आदमी का कैरेक्टर क्या है नीरज सिंह का, आ, आपको सारा चीज़ बता देगा।
अभी हम बिहार के Muzaffarpur में हैं और Muzaffarpur के गाय घाट में एक गांव आता है कोटसा, और उसी गांव में हम अभी मौजूद हैं। लेकिन इस गांव की जो है एक खबर जो कि सोशल मीडिया पर पूरी तरह वायरल है, जिस वीडियो में आपने देखा होगा कि एक शख्स है और एक महिला है जो ये कहती है कि हमको अपना बच्चा बेचना है, किसी को लेना है तो वो हमसे संपर्क करे, जो कि बिल्कुल गलत है और ये सब एक तरह से किया गया प्रोपगेंडा है। कहें तो ये जो आदमी है जिसका नाम नीरज कुमार सिंह है, ये उसी का घर है और इस तरह की खबर जो है लगातार सोशल मीडिया पर चल रही है। आपने देखा होगा कई ऐसे मीडिया वाले हैं जो यहाँ आकर एक तरह से झूठ फैला रहे हैं। झूठ मैं इसलिए कह रहा हूँ चूंकि ये देख लीजिए गांव समाज के लोग हैं यहाँ पर, और इन लोगों का कहना है कि नीरज कुमार सिंह कहीं ना कहीं गांव की बेइज्जती करवा रहे हैं, बदनामी करवा रहे हैं, नौटंकी करते हैं और गांव का जो है नाम खराब करते हैं। और आपने देखा होगा उस वीडियो में कि वो शख्स ये कहता है मतलब कि ऑपरेशन कराने के बाद भी उनको बच्चा हो रहा है। शायद इससे पहले इस तरह का केस आपने नहीं सुना होगा, लेकिन इस तरह की बातें जो है उस वीडियो में की जा रही है। उनके पड़ोसी हैं, गांव समाज के लोग हैं, ये लोग कहीं ना कहीं उनसे तंग आकर उनके खिलाफ जो है इन लोगों ने आवेदन दिया है। क्या नाम है आपका ये बताइए?
सरोज कुमार सिंह।
सरोज कुमार सिंह। अच्छा, क्या मामला है इसका ये बताइए।
ये फ्रॉड आदमी है यूट्यूब पर अपना वायरल करने के लिए तरह तरह का माने माने करता है।
हम्म हम्म मतलब ये सब सिर्फ और सिर्फ पॉपुलर होने।
यही। हाईलाइटेड पॉपुलर होने के लिए ये सब करता है।
अच्छा अच्छा, मतलब इस तरह की कोई बात नहीं है धरातल पर।
ऐसा कोई धरातल पर बात नहीं है।
ये जो कहता है कि हम बच्चा बेचेंगे, मतलब हमको ऑपरेशन के बाद भी बच्चा हो रहा है, गरीबी है, ये ये सब क्या सच्चाई है?
यही करता फ्रॉड है फ्रॉड है।
ये आखिर क्यों कर रहा है इस तरह का?
ये पॉपुलर होने के लिए पैसा इस यूट्यूब के माध्यम से कमाने के लिए।
अच्छा, बाकी यहाँ पर कुछ ऐसी बात।
ये ऐसी कोई बात नहीं है।
अच्छा, तो जो भी मीडिया वाले लोग आ रहे हैं वो यानी कि झूठी खबर चला रहे हैं।
पूरा झूठी खबर फैला रहे हैं यहाँ पे।
अच्छा, तो आप लोग उनको मना नहीं करते जो मीडिया वाले आते हैं उन लोगों को?
अपना व्यूवर्स बढ़ाने के लिए।
उन लोगों को सच्चाई आप लोगों से नहीं पूछा?
जो मिलते हैं उनको कह देते हैं तो वो चले जाते हैं।
ये आवेदन है इन्होंने दिया है और सतहत्तर लोगों का साइन है। क्या नाम है?
मनदीप कुमार सिंह हमारा वो है जी।
ये आपके पड़ोसी कौन सा घर है आपका? पीछे वाला है। आखिर क्या हुआ जो आप लोग इनके खिलाफ आवेदन देना पड़ा?
पूरे समाज को गंदा करके रखे हुए है, इस पूरे इलाका को ग, इलाका में गंद फैला दिया एकदम ये आदमी, एकदम बहुत ज़्यादा बदनामी करा दिया।
बदनामी बहुत ज़्यादा है।
इतना यूट्यूब चैनल पर हम लोग देखते हैं, कपड़ा खोल खोल के जो है यूट्यूब पर दिखाता है, लेकिन कोई गांव का नाम नहीं बोलता है। लेकिन ये आदमी गांव का नाम, पिन कोड, पट्टी का नाम, यहाँ तक कि इस टोला का नाम भी ये आदमी बोलता है। ये पूरे खानदान जो है
ये आखिर ऐसा कर क्यों रहा है? शुरू से इनकी मानसिकता ऐसी है या फिर हाल फ़िलहाल में पॉपुलर होने के लिए?
साइको साइको है।
शुरू शुरू से है, लेकिन यूट्यूब वाला बीमारी इसको एक साल से लगा है, एक डेढ़ साल से जो मैनिया है यूट्यूब वाला, ये लगा है इसको बीमारी।
अच्छा, ये जो बोलते हैं हम बच्चा बेचेंगे, सारा सारा झूठ बात है, बेचा नहीं है उन्होंने।
एकदम झूठ बात है। एक एक भी बच्चा नहीं बेचा है। कभी सोलह भी कहता है, कभी चौदह भी कहता है, कभी नौ भी।
हकीकत में है कितना, आप लोग तो जानते हैं।
सात बच्चा है, सातवां बच्चा अभी पैदा लिया है।
सात बच्चा। अच्छा, उसका कहना है कि ऑपरेशन होने के बाद भी बच्चा हमको है,
वो तो कह रहा है कि बचदानियाँ नहीं है, बच्चा हो रहा है। ऐसा होता है क्या? आप इस गांव में जाके पूरे गांव में किसी से पूछ लीजिए कि इस आदमी का कैरेक्टर क्या है नीरज सिंह का, आ, आपको सारा चीज़ बता देगा कि क्या किया।
मतलब इसी तरह के मतलब लोग।
पूरे पूरे गांव में, इस गांव में अगर पाँच हजार आदमी है तो पाँच हजार में एक आदमी इसके सपोर्ट में नहीं बोलेगा।
आखिर महिला जो है उसकी जो, अच्छा उसकी जो पत्नी है, बच्चे हैं, आखिर वो कैसे वीडियो में रह?
सब फ्रॉड है।
अच्छा
नीरज सिंह के साथ उसका पूरा फैमिली फ्रॉडगिरी पर उतरा हुआ है। अगर वो नहीं करेगा तो उसको मारेगा पीटेगा। कल रात में भी मारा है, अक्सर मारता है और मारता है और कहता है, मारता है और कहता है कि इस आस पड़ोस के जितने लोग हैं हम सबको फंसा देंगे।
अच्छा, ये बताइए इस तरह
इस इसीलिए इसीलिए ये आवेदन दिया गया है समाज के द्वारा।
कुछ भी कर सकता है, संभव कुछ नहीं है, चूँकि बचपन से यही धंधा है उसका।
क्या नाम है आपका?
जलज कुमार जी,
जलज कुमार। अच्छा, क्या ये नौटंकी है जो ये कर रहे हैं?
पूरा हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट नौटंकी है।
सच्चाई क्या है जो मीडिया चला रही है? सच बात है ये है?
सच्चाई यही है जो यह फ्रॉड 420। आप हमारे साथ बात कीजिए, मैं 100 पॉइंट आपको गिना रहा हूँ।
ठीक है, वो सब तो खैर बाद की बातें हैं, अभी का जो मामला है
अभी का जो माहौल है वह समाज को गंदा कर रहा है। इस मोबाइल पर 100 से ज़्यादा मैसेज हमको आ चुका है जो आपके गांव में बेटी बेचा जाता है, आपके गांव में शादी ब्याह करने के लिए ये बेटी बेचवा गांव हो गया।
कहीं ना कहीं यह गलत खबर है। यही ये
एकदम पूरा गलत खबर है।
गरीबी क्या रहेगा?
आप लोग टॉर्चर वॉचर तो नहीं ना करते हैं उनको?
कौन करता है यहाँ टॉर्चर? इस, इस इसको कोई टोकता है? इससे कोई बात करता है?
गरीबी है कि नहीं इनके पास, ये बताइए।
कोई गरीबी नहीं है, कोई गरीबी नहीं है, नॉर्मल है।
नॉर्मल है जैसे आप लोग हैं।
जैसे मिडिल क्लास हम लोग है, ये भी मिडिल क्लास है, देहात है ना हमारा।
अच्छा, इनका अपना घर है, आपका दियाद है ये?
हाँ, हम लोग के देहात है, एक एक ही पट्टी के हैं सारे लोग।
बताइए, एक ही दियाद के लोग हैं तो कैसे ये लोग, बताइए इतने सारे लोग एक साथ पूरे समाज के लोग कैसे जो है उसके बारे में गलत बोल सकते हैं, झूठ बोल सकते हैं?
मीडिया वाला को यहाँ आना अब अलाउ नहीं है।
अलाउ नहीं है।
मीडिया वाला आके ही इसको बीमारी उत्पन्न किया है और इस बीमारी के कारण पूरे गांव का बदनामी हो रहा है।
तो आप समझ सकते हैं कहीं ना कहीं हम लोग आए तो ये ये लोग काफ़ी गुस्से में थे और गुस्सा इन लोगों का जायज़ है, क्योंकि इनके गांव की बदनामी हो रही है और कहां कहां बदनामी हो रही है ये आप समझ सकते हैं। मीडिया वाले लोग जो भरम फैलाए हैं, क्या कहिएगा उनको?
मीडिया वाले लोग भड़म फड़ा है अपने व्यू के लिए, पैसा कमाने के लिए।
और कहीं ना कहीं ये आदमी भी पॉपुलर होने के लिए इस तरह की बात करता है।
बस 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 इस तरीके की बात।
यानी मीडिया वाले को भी व्यू चाहिए और इसको भी पॉपुलर होना है, इसका अपना यूट्यूब चैनल है।
वीडियो बना लेगा झूठे का, बात बात पर थाना को बुला लेगा, फंसाने का कोशिश करता है लोगों को। इसीलिए सतहत्तर आदमी का जो पिटीशन है हम लोग थाना में दिए हैं, एसपी साहब को, आईजी साहब को, सब आदमी को दे के आए हैं।
कहीं ना कहीं तंग आकर।
जी, तंग आकर बहुत।
क्या नाम है चचा?
महादेव मंडल।
अच्छा, अ, क्या मामला है आपके गांव का?
अरे मामला तो बहुत बुरा हाल पहले तो सौ बरस पहले सही था लेकिन ये जैसे कुछ दिनों से इतना ही गंदा हो गया है जो इसका कहानी नहीं सुनने लायक है।
कहीं ना कहीं जो है से गांव की बदनामी हो रही है।
एकदम बैड बैड सेंस का है।
अच्छा, तो आप लोग डर से आवेदन दिए हैं क्या?
हाँ डर से दिया गया आवेदन सुरक्षा के लिए।